Hello friends, welcome to our YouTube channel Flying Together with your teacher Poonam Thakur. So, आज हम करने वाले हैं class 5 EVS NCERT का chapter 2 a snake charmer story का पार्ट 3। सो, आज हम बहुत एक्साइटिंग चीज करने वाले हैं, दैट इज वर्कशीट। सो, आपको वर्कशीट के लिए पार्ट 1 और पार्ट 2 देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी तो आप क्या करेंगे, बहुत सारे question answers को अटेंड कर पाएंगे, अपना नॉलेज चेक कर पाएंगे। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, आप वहां से जाके उसे ज़रूर देखें। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा भी पसंद आए, थोड़ा भी यूजफुल लगे, तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर करिए। नीचे दी गई बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारे वीडियो की लिंक आप तक ज़रूर पहुंचे। सो, आज हमारा बेसिकली होने क्या वाला है, आज हम क्या करने वाले हैं, वर्कशीट, कुछ question answer, blanks, true false. ये इसीलिए है ताकि आपने कितना सीखा लास्ट 2 पार्ट में वो हमारा क्या हो सके, चेक हो सके। कुछ NCERT के क्वेश्चंस हैं, कुछ चैप्टर के बीच के क्वेश्चंस हैं, सो प्लीज जरूर अटेंड करें। यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं, लाइक राज फिर इन द ब्लैंक से हमारा पहला क्वेश्चन, और यहाँ पे कुछ क्या हुए हैं ऑप्शन दिए हुए हैं, like Rajasthan, fangs, egg, the government of India, common krait. ठीक है, तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, अ स्नेक है पॉइजनस ग्लैंड कॉल। जो स्नेक रहता है उसके पास जो ग्लैंड रहती है पॉइजन की, जिससे वो क्या करता है, वन पर्सन में ट्रांसफर करता है अपना पॉइजन, वो क्या कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Kalbelia is a dance of. Kalbelia किसका डांस है, कहाँ का डांस फॉर्म है, ठीक है, कहाँ के लोग कालबेलिया डांस करते हैं। ब्लैंक, थर्ड ब्लैंक है, blank is the most deadliest snake. Deadliest snake कौन सा है जिससे के काटने से क्या होता है, डेथ के 99% चांस होते हैं अगर उसको हॉस्पिटल ना ले जाया गया। नेक्स्ट है स्नैक ले, स्नैक क्या देते हैं, स्नैक, स्नैक बर्थ करते हैं, बच्चे को बर्थ देते हैं या फिर क्या देते हैं, एग्स देते हैं, ये बताना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट है blank enacted wild life protection act. जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है उसको किसने लागू किया, इनेक्ट किया। सो, आप क्या करिए, वीडियो को पॉज करिए और इसके आंसर्स देने की कोशिश करिए, ठीक है। हम लोग क्या करते हैं, आप लोग यहाँ से वीडियो को पॉज करके आंसर खुद से देखिए, मैं दिखाती हूँ आपको आंसर्स। सो, यहाँ पे है आंसर्स, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन है, स्नैक है पॉइजनस ग्लैंड कॉल्ड। स्नैक की जो पॉइजनस ग्लैंड्स रहती है उसको क्या कहा जाता है, फैंग्स कहा जाता है। Kalbelia is a dance of, कहाँ का डांस है, कहाँ के लोग कालबेलियाज मैक्सिमम रहते हैं, तो Kalbelia is a dance form of Rajasthan. Common krait, common krait जो रहता है वो मोस्ट डेडलीस्ट स्नैक रहता है, ठीक है। स्नैक क्या करते हैं, ले देते हैं, ले क्या करते हैं, एग्स देते हैं। स्नैक ले एग्स, स्नैक क्या देते हैं, एग देते हैं। वो बच्चों को पैदा नहीं करते, वो अंडे देते हैं। सो, और जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है उसको किसने लागू किया, द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने। किसने, द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने। तो आपको यहाँ से सारे आंसर मिल गए। वीडियो को पॉज करके आप आंसर्स भी देख सकते हैं कि आपके कितने सही हैं। आई होप आपके बहुत सारे सही होंगे क्योंकि आपने पार्ट 1 और पार्ट 2 ज़रूर देखा है। नेक्स्ट देखते हैं हम, हमारा है ट्रू फॉल्स। ठीक है, ट्रू फॉल्स बताना है आपको। फर्स्ट बोल रहा है कि all snake have chewing teeth. Snake के पास कौन से वाले दांत होते हैं? च्युइंग टीथ्स होते हैं, जिससे वो क्या करते हैं, अपने फूड को चबा चबा के खाते हैं। ट्रू है कि फॉल्स बताना है। नेक्स्ट है cobra is most found in green forest. Green forest में जो स्नैक सबसे ज्यादा पाया जाता है दैट इज कोबरा। नेक्स्ट बोल रहे हैं Nag Gumphan is a type of rangoli. नाग गुम्फन क्या है? एक रंगोली है। नेक्स्ट बोल रहा है there are ten type of snakes are poisonous. हमारे इंडिया में फोर सॉरी टेन टाइप के स्नैक्स क्या है? पॉइजनस है। ट्रू है कि फॉल्स बताना है। Common krait have strips on body. Common krait के में क्या होता है? स्ट्रिप्स रहती है बॉडी में। तो वीडियो को पॉज करिए, आंसर दीजिए, चेक करिए खुद को। आंसर है all snakes have chewing teeth, no snake have क्या? फैंग्स। ठीक है, उनके पास वो डायरेक्ट क्या करता है? सॉलो करता है, ठीक है, निगल लेता है अपने प्रे को। उसमें क्या करता है? पॉइजन ट्रांसफर करके फैंग्स से वो डायरेक्ट सॉलो कर लेता है, टीथ नहीं होते उसके। ठीक है, दूसरा बोल रहा बोल रहा है cobra is most found in green forest, तो दैट इज ट्रू। कोबरा कहाँ पाया जाता है? ग्रीन फॉरेस्ट में। नेक्स्ट है Nag Gumphan is a type of rangoli. Nag Gumphan क्या है? एक रंगोली है, तो that is also true. There are ten type of snakes are poisonous, so no, there are four type of snakes are poisonous in India. ठीक है, तो ये क्या है? False. Common krait have strips on body, तो हमने कॉमन क्रेट को देखा है कि उसमें क्या होता है कि बॉडी में क्या पाए जाते हैं? स्ट्रिप्स पाए जाते हैं। ठीक है, ये है उसके आंसर। नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन है answer the following question, answer देना है। तो बोल रहा है व्हाट इज बीन, बीन क्या है? तो हमने हमारे चैप्टर में ऑलरेडी डिस्कस किया है कि व्हाट इज बीन। तो bean is a musical instrument used by snake charmer to charming snakes. जो बीन रहता है वो क्या है? म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, जिसे कौन यूज करता है? उसे यूज करते हैं कालबेलियास, है ना, स्नैक चार्मर्स। वो क्या करता है? बीन बजाते हैं और उनसे क्या होते हैं? नाग क्या होता है? अट्रैक्ट होते हैं। स्नैक क्या होते हैं? अट्रैक्ट होते हैं। स्नैक के पास एक्सटर्नल ईयर होते हैं क्या? नो, स्नैक्स के पास एक्सटर्नल ईयर्स नहीं होते हैं। ठीक है, अब बोल रहा है आ, बीन कैसा होता है? अब आपका क्वेश्चन होगा कि मैम बीन कैसा होता है? तो बीन एक इस टाइप में से एक स्ट्रक्चर रहता है, यहाँ से क्या करते हैं? एयर ब्लो करते हैं और साउंड निकलता है। अच्छा, आपने फ्लूट देखा होगा, बांसुरी, उसमें भी क्या रहता है, ये सामने का पार्ट अगर मैं निकाल दूँ तो उसमें ऐसा बांसुरी का स्ट्रक्चर रहता है। वैसे ही बीन में क्या होता है कि होल्स रहते हैं। ठीक है, यहाँ पे आपको सेवन होल्स दिख रहे हैं, आप इसमें एयर ब्लो करते हैं तो क्या होता है? साउंड निकलता है विच अट्रैक्ट स्नैक मोस्ट। ठीक है, तो bean is a musical instrument used by a snake charmer to charm snakes. Next question है हमारा, What are Kalbelias? Kalbelia क्या है? ठीक है, तो आंसर है Kalbelia is a name given to the community of snake charmers. बोल रहा है कि कालबेलिया क्या है, एक ही बार चार्मर है ना, स्नैक चार्मर्स। जो कालबेलिया है वो क्या है, एक कम्युनिटी का नाम है, एक स्पेशल टाइप की कम्युनिटी है, उसका नाम है। वो लोग क्या करते हैं, वो लोग करते हैं स्नैक को चार्म करते हैं, स्नैक को इकट्ठा करते हैं, पकड़ते हैं, ठीक है। उनको क्या करते हैं, हमने अपने चैप्टर में देखा था कि रोशन नाथ जी थे, वो बहुत फेमस थे अमंग देयर सोसाइटी, है ना, देयर कम्युनिटी। वो क्या करते थे, स्नैक को पकड़ते थे, लोगों को शो दिखाते थे, ठीक है। तो जो स्नैक कालबेलिया होते हैं वो भी क्या रहते हैं, स्नैक चार्मर्स होते हैं। देखो यहाँ पे कुछ पर्सनस हैं, यहाँ पे वो लोग क्या कर रहे हैं, मैंने अभी बताया बीन को प्ले कर रहे हैं, और यहाँ पे क्या है, बॉक्स में क्या है, कुछ स्नैक्स हैं। तो कालबेलिया का मेन काम यही रहता है, ठीक है। ये पिक्चर से आपको समझ में आ रहा होगा। तो ये जो सारे लोग हैं, ये जो सारे लोग हैं, सारे पर्सन्स हैं, दे आर कॉल्ड कालबेलियाज। ये क्या कहलाते हैं, कालबेलियाज कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑल स्नैक्स आर पॉइजनस। बोल रहे हैं क्या सारे स्नैक्स पॉइजनस होते हैं? तो आंसर बोल रहा है सम स्नैक्स आर पॉइजनस और some are non poisonous. When a poisonous snake bite it cause death on spot. बोल रहा है कि नहीं नहीं, कुछ स्नैक्स पॉइजनस होते हैं और कुछ स्नैक्स पॉइजनस नहीं होते। अगर स्नैक काट दे तो कुछ जो पॉइजनस होते हैं उनके काटने से क्या हो जाता है, स्पॉट पे ही डेथ हो जाती है। जैसे मैं अगर यहाँ बात करूँ, आपको यहाँ पे एक स्नैक दिख रहा है, उसने क्या किया, बाइट किया। मैंने आपको पहले भी बताया था कि स्नैक के काटने पे क्या होते हैं, दो पॉइंट जैसे सिंबल आ जाते हैं, ठीक है। तो बोल रहे हैं कि सारे स्नैक्स पॉइजनस नहीं होते, कुछ पॉइजनस होते हैं, कुछ नहीं होते। और स्नैक के काटने से जो पॉइजनस स्नैक रहते हैं उनके काटने से क्या होती है, डेथ भी हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है why snakes are called farmers friend. Snake को फार्मर के फ्रेंड क्यों बोला जाता है? तो snake helps farmers by eating rat present in the field while spoil which spoil the crop, so snakes called farmers friend. Snake क्या करते हैं, देखो यहाँ पे एक फील्ड है, है ना, और यहाँ पे एक आपको एक स्नैक दिख रहा है। तो स्नैक क्या करते हैं, प्रोटेक्शन करते हैं, प्रोटेक्शन करते हैं हमारी फील्ड की। किससे प्रोटेक्शन करते हैं, स्नैक वो से, रेड से। अगर रेड आ गया है ना तो वो क्या करते हैं, उसको खा लेते हैं। अगर रेड को वो नहीं खाएगा तो क्या होगा, रेड क्या करेगा, क्रॉप को बहुत ज़्यादा हार्म पहुंचाएगा, क्रॉप को नुकसान पहुंचाएगा, जिसकी वजह से स्नैक्स को फार्मर्स के फ्रेंड बोला जाता है, ठीक है। क्योंकि वो क्या करते हैं, उनकी फील्ड की क्या करते हैं, सुरक्षा करते हैं, है ना, प्रोटेक्शन करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बोल रहा है व्हाट आर फैंग्स. फैंग्स क्या है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर क्या दिख रहा है, एक स्नैक दिख रहा है, दिख रहा है, ये स्नैक दिख रहा है आपको। तो the teeth of a snake are called fangs. मैंने आपको एक और पिक्चर दिखाई थी ग्लैंड की कि यहाँ कहीं पे क्या होता है, स्नैक की पॉइजनस ग्लैंड रहती है, वहां से सारा जो पॉइजन है वो किस में आता है, फैंग्स में आ जाता है। और ये दो एक बहुत ज्यादा क्या दिख रहा है, पॉइंटेड दिख रहे हैं ना टीथ, तो ये क्या है, स्नैक के टीथ रहते हैं। अच्छा, टीथ इसके खाने में हेल्प करते हैं क्या? नो, ये क्या करते हैं, पॉइजन ट्रांसफर करते हैं, ठीक है, किसी एनिमल की बॉडी में और जब वो बेहोश हो जाता है या मर जाता है तो उसे डायरेक्ट सॉलो कर लेते हैं। तो फैंग्स क्या है? Poisonous poisonous teeth on snakes, snake the teeth of snakes, जो टीथ रहते हैं स्नैक्स के वो क्या कहलाते हैं? फैंग्स कहलाते हैं। ठीक है, फैंग्स क्यों कहलाते हैं? क्योंकि ये क्या करते हैं? पॉइजन ट्रांसफर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, do snakes can listen any sound? अभी मैंने इसका आंसर दे दिया ऑलरेडी कि स्नैक्स क्या साउंड सुन सकते हैं, तो बोल रहा है no, snake can listen, actually they can feel the vibration on the air when the been is played. बोल रहा है कि नहीं, स्नैक्स uh, सुन नहीं सकते, no snake can not listen, वो सुन नहीं सकते, actually they feel the vibration, वो क्या करते हैं? वाइब्रेशन फील करते हैं। कहाँ का vibration? On the air. Air में क्या हो रहा है? वाइब्रेशन हो रहा है, उसको फील करते हैं when the been is played. Been play होती है तो एयर में वाइब्रेशन होता है, क्योंकि कोई भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट प्ले होता है तो क्या होता है? वाइब्रेशन होते हैं। तो अगर बीन प्ले होती है उसका वाइब्रेशन होता है, उससे क्या करते हैं? स्नैक उसको फील करते हैं और बाय दिस वो स्नैक चार्मर्स के पास आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why the government has made a law that no one catch wild animals and keep them. हमने अपने चैप्टर में देखा था कि आ, हमारे इंडिया ने क्या किया, हमारे इंडिया में आ, कुछ लॉज हैं, है ना, जिसके कारण हम क्या कर सकते हैं, एनिमल्स को पकड़ नहीं सकते। अब आपको ये देखने के लिए चैप्टर पे जाना पड़ेगा, उसको देखना पड़ेगा, अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। तो बोल रहा है कि गवर्नमेंट ने ऐसा लॉ बनाया क्यों एक्चुअली? तो government has made a law that no one catch wild animals, कोई भी वाइल्ड एनिमल को कैच नहीं कर सकता, ऐसा गवर्नमेंट ने रूल बनाया है। Because some people killed the animal and sell their skin in high price. क्योंकि क्या होता है, कुछ लोग क्या करते हैं, एनिमल्स को पकड़ते हैं और उनको सेल कर देते हैं हाई प्राइजेस में। क्योंकि मैंने आपको बताया था कि एनिमल्स की जो बॉडी है, टीथ है, है ना, स्किन है, everything goes in on high prices. सबका क्या रहता है, बहुत ज़्यादा हाई प्राइजेस प्राइस रहता है। So for stop these activities government में सच लॉ, इस सारी एक्टिविटीज़ को रोकने के लिए गवर्नमेंट ने ये सारे लॉ बनाए हैं। गवर्नमेंट ने पार्क बनाए हैं, गवर्नमेंट ने नेशनल पार्क बनाए हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज बनाई है, ताकि ये सारी जो एक्टिविटीज़ हैं एनिमल्स को हार्म पहुंचाने की, वो सारी क्या हो सके, रुक सके। नेक्स्ट है, यहाँ पे मैं देखूँ वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है ना, यहाँ पे एनिमल्स बने हैं, कब लागू हुआ? 1972 में। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट कब लागू हुआ? 1972 में। 1972 में हमारी गवर्नमेंट ने लॉ बनाए कि हमारे यहाँ पे पार्क्स बनेंगे, नेशनल पार्क बनेंगे to protect animals, no one can kill animal, कोई भी एनिमल को किल नहीं कर सकता, सेल नहीं कर सकता। सो, ये सारे लॉज बनाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, write the name of poisonous snake. कुछ जो स्नैक है पॉइजनस, इसको हमने चैप्टर पे डिस्कस किया था, तो उनके हमें नाम बताना है जो स्नैक्स इंडिया में पॉइजनस हैं। तो there are only four type of snake.
चार टाइप के बस स्नैक्स पॉइजनस है, जैसे कोबरा, तो यहाँ पे कोबरा लिखा है, कॉमन क्रेट, यहाँ पर कॉमन क्रेट लिखा है, ठीक है। रसल वेपर, दोबिया जिसको बोलते हैं, ये रसल वेपर है, ठीक है, सॉरी ये रसल वेपर है, और ये है सॉ स्केल्ड वेपर। तो ये फोर टाइप के स्नैक्स है जिनकी पिक्चर आप देख सकते हैं, है ना। किंग कोबरा, ठीक है, रसल वेपर, है ना, सॉ स्केल्ड वेपर और क्रेट, कॉमन क्रेट। ये सारे जो फोर टाइप के स्नैक्स हैं, mainly they are so poisonous, if they bite any animal और human it may cause death, ठीक है। अगर इसकी ये काट दे तो क्या हो सकती है, डेथ हो सकती है। तो यहाँ पे मैं आंसर दी हूँ, फोर टाइप के स्नैक्स क्या है, पॉइजनस है और उनके नेम ये है। नेक्स्ट हम इस चैप्टर से कुछ इंपॉर्टेंट डे डिस्कस करना चाहते हैं जो which is very important to our ecosystem, है ना, our environment. तो ये सारे जो इम्पोर्टेंट डे हैं वो आपको लर्न होने चाहिए, है ना। In class of fifth, fifth class में आपको ये सारी चीज़ें याद होना चाहिए, which is very important. It is also important for anyone who preparing for competitive exam, because अगर मैं बात करूँ टीचिंग एग्जाम्स की, स्टेट, सी टेट, स्पेशली टेट या सी टेट में ये सारे डेट पूछे जाते हैं, है ना। ये सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि भाई क्या स्नैक्स के पास टीथ होता है कि नहीं। ये छोटे-छोटे क्वेश्चंस रहते हैं, हमें मिलते नहीं हैं आसानी से, और ये सारे क्वेश्चंस के आंसर हम ढूंढते रह जाते हैं। हमें लगता है ये सारा आउट ऑफ द सिलेबस आया है, पर ऐसा कुछ नहीं रहता, सब कुछ बुक के अंदर से ही आया रहता है, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट है अर्थ डे। अर्थ डे कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल को। नेशनल साइंस डे कब मनाया जाता है? 28 अप्रैल को। वर्ल्ड हेल्थ डे कब मनाया जाता है? 7 अप्रैल को। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 5 जून, है ना। World population day 11 July. World ozone day sixteen, it is 16 September, ठीक है, 10 सितंबर नहीं, 16 सितंबर, ठीक है, 16 सितंबर। Farmers day 23 December. World wild life week 2 to 8 October रहता है। वाइल्ड लाइफ वीक में क्या होता है, कुछ गवर्नमेंट्स कुछ प्रोग्राम अरेंज कराती है, है ना, पोस्टर, है ना, ऐसे राइटिंग, ये सारी चीज़ें कराती है। हम लोग को सेमिनार्स अरेंज होते हैं, है ना, to convey knowledge about how we protect animals and all, ठीक है। World forest day 21 March, world water day is 22 March and world atmosphere day is on tenth of April. So ये कुछ इम्पॉर्टेंट डे हैं जिसको आपको क्या करना है, लर्न करना है, which is very basic to you, बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट है आपके लिए, है ना। आपको अच्छा पूरे नहीं, कुछ तो मतलब याद होने चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। अर्थ हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो अर्थ का कौन सा डे होता है, कौन से डे में हम अर्थ डे सेलिब्रेट करते हैं, वो लर्न होना चाहिए। Environment which is very important for us, ठीक है, तो अपने को एनवायरनमेंट डे भी लर्न होना चाहिए। ओजोन, ओजोन क्या होती है, एक लेयर होती है जो क्या करती है, हमें प्रोटेक्शन देती है। ओजोन क्या होती है? एक लेयर होती है जो क्या करती है, अल्ट्रावायलेट रेज को प्रोटेक्ट करती है अर्थ तक आने के लिए। तो which is very important. Farmers day, farmers play a very important role in our daily life. Without farmer we can't imagine our life, है ना। फार्मर्स के बिना लाइफ हम इमेजिन कर सकते हैं क्या? नो, क्योंकि हमारे इंडिया, अगर मैं स्पेशली इंडिया की बात करूँ तो फूड ग्रेन्स वगैरह कहाँ से आते हैं हमारे पास? फार्मर्स के पास से आते हैं। Forest which is very also important day. So ये कुछ क्या है, इंपॉर्टेंट डे है, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं हमारी नेक्स्ट स्लाइड की, तो यहाँ पे अर्थ डे है ना, वाटर डे, ठीक है। आ, ये सारी चीज़ें मैंने इस पोस्टर पे लिखा है जिसको आप आसानी से यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। So thank you, thanks for watching. अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं बिल्कुल पूनम ठाकुर, मैं आपके लिए क्या करती रहूँगी, ऐसे ही मज़ेदार वीडियो बनाती रहूँगी। So thank you.